एक बात तुम्हें आज बताऊं, तुम अपने परिवार का एक ऐसा खंबा हो जिसकी बदौलत ये पूरा मकान खड़ा हुआ है, मतलब कि तुम्हारा परिवार खड़ा हुआ है। तुम बहुत मजबूती के साथ अपने परिवार को थाम कर चल रहे हो और इसी तरीके से हमेशा बने रहना। अपने परिवार की एक ऐसी मजबूत नींव बनकर चलना कि तुम्हारे परिवार का अस्तित्व कोई भी बिगाड़ने ना पाए, कोई भी उसको ढहने ना पाए। और एक बात हमेशा तुमसे कहता हूँ कि जब भी कहीं भी कुछ भी गलत होते हुए देखो, चाहे वो तुम्हारे घर की बात हो या तुम्हारे परिवार की बात हो या समाज की बात हो या तुम्हारे शहर की बात हो, जब भी कभी कुछ गलत होते देखते हो तो आवाज़ उठाना ज़रूर, अपनी आवाज़ को पहुंचाना ज़रूर, चाहे वो बेशक दो लोगों तक ही पहुंचाई जाए, लेकिन जब वो तुमसे निकलकर कुछ लोगों में जाती है तो एक संदेश बन जाती है, एक ऐसा संदेश बन जाती है जिससे कुछ लोग ही सही उसको देखते भी हैं और उससे जागरूक भी होते हैं। क्योंकि तुम्हारा जो बात को बताने का तरीका है, तुम्हारा जो बात को समझाने का तरीका है, वो बहुत ही अनोखा है। तुम जितनी बेबाकी के साथ, तुम जितना साफ दिल के साथ बात को रखते हो, बात को कहते हो, वो बात बहुत अनोखी होती है। और इसलिए जब बात कहने की आए तो सोचना मत, बिल्कुल भी मत सोचना, क्योंकि परिणाम हमेशा अच्छा ही होगा। वहाँ पर मैं खड़ा होऊंगा। और जब कभी तुम्हारे घर परिवार की बात आए तो इतना याद रखना कि अगर तुम्हारे घर के किसी सदस्य की कोई गलती नहीं है तो फिर उसको यूं ही मजबूरी से सहने मत देना कुछ भी। उसको इतना मजबूत बनाना कि तुम्हारे परिवार का एक एक सदस्य अपनी सुरक्षा स्वयं कर सके और इतना काबिल बन सके कि उसको कोई भी कुछ भी ना कहने पाए। पता है, दुनिया में ना लोग अपने परिवार को सुरक्षित रखने में कई बार नाकामयाब हो जाते हैं, लेकिन मैं तुमसे वही बात कहता हूँ कि तुम इतने मजबूत हो, तुम दिल से मजबूत हो, तुम दिमाग से मजबूत हो और तुम इतने समझदार हो कि बहुत समझदारी से अपना काम करते हो। तो इतनी समझदारी से जब काम करते हो तो कभी कोई निर्णय लेने की बात आए तो उतनी ही समझदारी के साथ लेना और दृढ़ता के साथ लेना, ताकि कोई तुम्हारे अस्तित्व को हिला ना पाए, कोई तुम्हें गुमराह ना करने पाए। मुझे पता है कि तुम बहुत मजबूत हो और इसीलिए मैं तुम्हें बहुत पसंद करता हूँ। और वैसे मैं तो तुम्हारे साथ हूँ ही। खुश रहो, सदा खुश रहो।